हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल अंग्रेजी है जी पर। आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से 20 डेली यूज सेंटेंसेस को सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट सेंटेंस है, उसे एक इंच भी मत हिलने दो। Don't let him move even an inch. Next है, काम से जी मत चुराओ। Don't shirk the work. तो सर्क का मतलब होता है जी चुराना किसी भी चीज़ से। तो don't shirk the work, काम से जी मत चुराओ, उसे एक इंच भी मत हिलने दो। Don't let him move even an inch. Next है, मुझे तुम्हें कुछ बताने दो। Let me tell you something. मुझे तुम्हें कुछ बताने दो। Let me tell you something. किसी दोस्त को मत छोड़ो। Don't leave any friend. Don't leave any friend. Next है, उसके बारे में सोचो। Think about her. Think about her. अपने दोस्तों से बात करो। Talk to your friends. Talk to your friends. उसके बाद है, इस परेशानी का हल निकालो। Find out the solution of this problem. Find out the solution of this problem. मुझे देखने दो। Let me see. Let me see. अपनी बाइक यहाँ खड़ी मत करो। Don't park your bike here. मुझे परेशान मत करो। Don't bother me. तो बॉदर का मतलब होता है परेशान करना। सो डोंट बॉदर मी. उसे ढूंढने दो। Let him find out और search. Let him find out और सर्च। उसे ये मत करने दो। Don't let him do this और let him not do this, दोनों तरीके से इसको कर सकते हैं। अपना नाक साफ करो। Blow your nose. Blow your nose. Next है, हमेशा समय के पाबंद रहो। Always be punctual. Punctual का मतलब होता है समय का पाबंद होना। कभी कभी घर आया करो। Drop in home sometimes. इस तरह के चालाक आदमी से सावधान रहो। Beware of such a wise man. अपनी कमीज के बटन बंद करो। Button up your shirt. Button up your shirt. कृपया दरवाजे की कुंडी लगा दीजिए। Kindly bolt the door. Shyam को उन लोगों से मत मिलने दो। Don't let Shyam meet those people. उसके साथ रहो। Be with him. Be with him. उसके साथ रहो। तो यही था दोस्तों, आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें, जिससे मेरे वीडियोज़ के सारे नोटिफिकेशन आपको रेगुलर मिलते रहें और चैनल पर लगातार बने रहें। धन्यवाद दोस्तों।